दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूले my photography channel को और बेल आइकन को दबाओ लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनोज और आप देख रहे हैं my photography channel. दोस्तों, Adobe Photoshop CC 2017 का ये हमारा आज का चौथा लेसन है। इसमें हम एडवांस लेवल पर Layers की बातें करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ से हम हमारी कुछ फाइल्स इमेज ओपन करेंगे। यहाँ पे मैंने डेस्कटॉप पे सैम्पल्स में रखी है। यहाँ पे हम एक एप्पल लेंगे, एक फ्लावर और ये वाटर की इमेजेस हम ओपन करेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पे हमारी तीन इमेजेस ओपन हो गई है। अब हमें ये तीनों इमेजेस एक ही बैकग्राउंड पे लेनी है। तो यहाँ से हम एक नए फाइल लेंगे, कंट्रोल एन दबाएंगे। यहाँ पे एक डिफ़ॉल्ट फोटोशॉप साइज़ है वो लेंगे और यहाँ पे हम हमारी फाइल को नाम देंगे लेयर, एडवांस लेयर। यहाँ पे हम ओरिएंटेशन हॉरिजॉन्टल रखेंगे, रिजोल्यूशन 300 नहीं 72 ही रखेंगे और यहाँ पे क्रिएट। अब हमारा ये बैकग्राउंड ओपन हो गया है। ये बैकग्राउंड हमारा यहाँ से पूरा वाइट है और यहाँ पे लॉक है इसे। तो अभी हमें इसी बैकग्राउंड पे हमें अपनी तीन इमेजेस यहाँ पे लानी है। तो यहाँ पे दो तीन तरीके हैं, या तो फिर आप इस एप्पल की इमेज को यहाँ से माउस का लेफ्ट बटन दबा के बिना छोड़े हमारे नए वाइट बैकग्राउंड पे लाके छोड़ दो, तो ये आपकी फाइल यहाँ से कॉपी हो जाएगी। आप यहाँ से इसका कंट्रोल टी दबा के इसका साइज थोड़ा कम कर लो। कंट्रोल टी दबाने के बाद मैंने यहाँ पे शिफ्ट और अल्ट दबाया था। दूसरा तरीका दोस्तों मैं बताता हूँ, जैसे कि ये इमेज हमें अपने बैकग्राउंड पे लेनी है तो यहाँ से कंट्रोल ए और कॉपी पेस्ट करो, कंट्रोल सी दबाओ और हमारे बैकग्राउंड पे आने के बाद यहाँ पे खाली पेस्ट कर दो। यह हमारा अब ये इमेज हमारे बैकग्राउंड से 4 गुना बड़ा है, तो इसे हम इसका ट्रांसफॉर्म सिलेक्शन, ट्रांसफॉर्म कंट्रोल active करेंगे। इसे हम डबल क्लिक करते हैं।
तो ये देखो यहाँ पे इसका जो लाइनिंग है वो पूरा डार्क हो गया, इसका मतलब अभी ये सेलेक्ट है। तो यहाँ पे आप शिफ्ट और अल्ट दबा के इसे अंदर की ओर ले लो और अभी उसे छोड़ दो। और एक बार आप शिफ्ट और अल्ट दबा के इसे थोड़ा अंदर दबा लो, ठीक है, और छोड़ दो। अभी हम एंटर मारेंगे। एंटर करने के बाद हमारा ये ट्रांसफॉर्म कंट्रोल निकल जाएगा। अब हम इस वाटर का जो इमेज है इसे हम उसी तरीके से माउस का लेफ्ट बटन दबा दबा के हमारा जो नया बैकग्राउंड है वाइट उस पर लाएंगे। इसका साइज थोड़ा कम कर देंगे, इसका ट्रांसफॉर्म कंट्रोल से इसे अंदर लेंगे। तो ये हमारा साइज यहाँ पे हम यहाँ से या कोई भी इमेज आपको छोटी करनी है या बड़ी करनी है तो उसका प्रोपोर्शन चेंज ना हो ये देखा जाए, इसलिए आपको उसके ट्रांसफॉर्म कंट्रोल को जो कोने है वहाँ पे जो स्क्वायर है चार, उसको आपको माउस के लेफ्ट बटन से दबा के शिफ्ट और अल्ट बटन को, तीनों बटन को एक साथ दबाने के बाद आपका जो पूरा इमेज है उसी के प्रोपोर्शन में कम या ज़्यादा हो सकता है। अगर आप शिफ्ट और अल्ट और छोड़ के अगर आपको किसी भी डायरेक्शंस में आप लेंगे तो आपका इमेज दिखने में ख़राब दिखेगा। यह देखो, ये देखो, यहाँ से हम एस्केप करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देखो हमारे लेयर पैनल में चार Layers अभी मौजूद है। पहला लेयर है बैकग्राउंड लेयर जिसे अभी लॉक है। फिर दूसरा लेयर है एप्पल का, यहाँ पे हम नाम देंगे एप्पल। दूसरा लेयर है फ्लावर का, फूल का, तो इसे हम नाम देंगे फ्लावर। और तीसरा लेयर है वाटर, इसे हमने वाटर का नाम दिया। अगर हमें दोस्तों ये फ्लावर का अगर हमें दूसरा लेयर बनाना है तो आप उसी फ्लावर को दबा के यहाँ पे क्रिएट अ न्यू लेयर पे जाके छोड़ देना है, आपका दूसरा लेयर कॉपी तैयार हो जाएगा। लेकिन आप सोचेंगे कि लेयर पैनल में तो फ्लावर के दो लेयर है, लेकिन हमें यहाँ पे तो बैकग्राउंड में एक ही लेयर दिख रहा है।
लेकिन वो दूसरा लेयर गया कहाँ? तो आपको सिंपली मूव टूल से उस फ्लावर पे क्लिक करना है और उसे दाएं या बाएं सरकाना है। तो देखो दोस्तों, आपका ये दूसरा लेयर आपको यहाँ पे शो कर रहा है। ये जो दूसरा लेयर तैयार हो गया है, हम इसे कॉर्नर से इसका साइज कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसका साइज उसी के प्रोपोर्शन में कम ज़्यादा करने के लिए आपको शिफ्ट अल्ट और माउस के राइट लेफ्ट क्लिक को दबा के ही उसे कम ज़्यादा करना होगा। अगर हमें पहली वाली लेयर अगर उसकी डिलीट करना है तो जो लेयर हमें डिलीट करनी है उस लेयर पे आपका लेयर पैनल में क्लिक करो और उसी को माउस के लेफ्ट बटन से दबा के यहाँ पे रिसाइकल बिन का जो सिंबल है वहाँ पे लाके छोड़ दो, आपका लेयर डिलीट हो जाएगा। अगर आपको लेयर डिलीट नहीं करनी लेकिन उस पर अभी थोड़ा काम करना है आगे चल के, तो यहाँ पे हम कंट्रोल अल्ट जेड करेंगे। अगर हमें उसका काम करना है तो यहाँ पे खाली आई का जो सिंबल है ये हमें डिसेबल करना है, तो यहाँ से ये हमारे बैकग्राउंड से ये लेयर निकल जाएगी, लेकिन हम इसे बाद में ले सकते हैं काम के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाटर का जो इमेज है या फिर जो लेयर है ये फूल के ऊपर है। अगर ये फूल हमें वाटर के ऊपर चाहिए तो जो लेयर हमने सेलेक्ट की है फ्लावर की, उस लेयर को लेयर पैनल में जहाँ पे वाटर का इमेज, वाटर का जो लेयर है उस पे जाके आपको छोड़ देना है। इस तरह से आपका फ्लावर का लेयर उस वाटर इमेज के ऊपर आ जाएगा। अगर आपको इस पिछले वाले फ्लावर को सबसे आगे वाले फ्लावर पे लाना है तो उसी फ्लावर को जो पहले वाला जो फ्लावर है उस पे आप यहाँ पे छोड़ देना है। अगर आपको किसी लेयर का ओपेसिटी कम करना है तो आप उसे सेलेक्ट करके यहाँ पे लेयर पैनल में एक ओपेसिटी दिया है, तो आप यहाँ से उसका ओपेसिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं इसे थोड़ा बड़ा करता हूँ। इस एप्पल को सबसे पहले लेयर पे लाके रखता हूँ।
अब हम एप्पल की ओपेसिटी कम करने के लिए यहाँ पे एक सिक बार दिया है, उस पर हम क्लिक करेंगे। इससे आपकी लेयर की ओपेसिटी कम हो जाएगी और उसके पीछे जो भी है वो दिखने लगेगा। अभी हम आपको एप्पल का जो ये लेयर है इसके बारे में बताते। इसके लिए आपको ये सब आई इनविजिबल डिसेबल करना पड़ेगा। तो देखो दोस्तों, यहाँ पे एप्पल का ये लेयर है, तो आप ये मत सोचो कि एप्पल का लेयर है मतलब ये एप्पल इतना ही सीमित है और इसका लेयर इतना ही सीमित है। आप इसके बाहर भी ड्राइंग कर सकते हैं। जैसे कि समझो अभी आपने ब्रश लिया, यहाँ पे आपने कोई भी एक कलर चूज कर लो और आप यहाँ से एप्पल के लेयर को सेलेक्ट करो और आप यहाँ से देखो दोस्तों, एप्पल के इसी लेयर में पहले इस लेयर में जो ग्राफिक्स था वो एप्पल का था, लेकिन उसके बाद हमने कुछ उसमें मॉडिफिकेशन किए, कुछ ड्राइंग ड्रॉ किया तो उसका दायरा बढ़ गया उस लेयर का। अभी हम इसे मूव टूल से सेलेक्ट करेंगे तो अभी इसका जो ट्रांसफॉर्म जो कंट्रोल है वो थोड़ा बढ़ गया। देखो पहले इसका एप्पल का जो ट्रांसफॉर्म कंट्रोल था वो सीमित था, लेकिन दूसरा लेयर ड्रॉ करने के बाद नया ग्राफिक्स ऐड होने के बाद इसका ट्रांसफॉर्म कंट्रोल बढ़ गया। तो यहाँ से हम बाकी के एनेबल कर देंगे लेयर। तो दोस्तों अब अभी हम मल्टीपल लेयर कैसे बनाते हैं ये देखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देखो एप्पल का जो इमेज है वो फ्लावर के ऊपर आ गया है, तो हमें इसे थोड़ा सा एप्पल को पीछे लेंगे और फ्लावर को आगे करेंगे। तो इसके लिए आपको या तो फ्लावर के जो हमने जो सेलेक्ट की जो लेयर है उसे आपको एप्पल के लेयर के ऊपर लाके रखना है। तो ये एक तरीका हो गया। और दूसरा एक तरीका, आप उस लेयर को सेलेक्ट कर लो और आपके कीबोर्ड पे कंट्रोल शिफ्ट और जो एंटर के बाजू में जो ब्रैकेट है उसे आपको हिट करना है। तो देखो इस तरह से आपका लेयर ऊपर आ गया। मतलब दो तरीके से, यह एक आपका कीबोर्ड के कंट्रोल शॉर्टकट और लेयर पैनल पे उसी लेयर के ऊपर आपको रखना है। तो दोस्तों हम मल्टीपल लेयर कैसे तैयार करते हैं ये देखते हैं। पहले आप इस फ्लावर को जो लेयर है इसे सेलेक्ट करो यहाँ से। अभी हम इसे राइट क्लिक करेंगे लेयर पैनल में। यहाँ पे देखो दोस्तों डुप्लीकेट लेयर, यहाँ पे उसका नाम आपको जो रखना है आप रख सकते हैं। यहाँ पे फ्लावर कॉपी टू ये बाय डिफ़ॉल्ट आ गया, यहाँ पे हम ओके करेंगे तो देखो इसी फ्लावर का ये दूसरा कॉपी तैयार हो गया। अब हम इसे थोड़ा सा सेलेक्ट करके नीचे की ओर लेंगे तो ये हमारा फ्लावर और फ्लावर टू का दो इमेजेस मतलब दो लेयर तैयार हो गया। दोस्तों यहाँ पे फ्लावर और फ्लावर टू के दो लेयर है। अगर हमें इसे मर्ज करने हैं तो यहाँ से आप दोनों लेयर सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से आपको एक लेयर पे अपना माउस क्लिक करना है और कंट्रोल दबा के दूसरे लेयर पे आपको वापस से क्लिक करना है। इससे आपका लेयर मर्ज हो जाएगा। यह देखो, अब हम दूसरी तरीके से मर्ज कैसे करते हैं आपको दिखाते हैं। आपको फ्लावर और फ्लावर कॉपी टू सेलेक्ट की, यहाँ से आपको कंट्रोल ई मतलब लेयर मेनू बार में लेयर के पैनल में मर्ज लेयर कंट्रोल ई दबाना है। यहाँ से आपका दोनों लेयर मर्ज हो जाएगा। हमें एक से ज़्यादा और लेयर मर्ज करनी है तो उस लेयर को और दूसरी लेयर को हम सेलेक्ट करेंगे, कीबोर्ड शॉर्टकट से कंट्रोल ई दबाएंगे तो हमारी और एक लेयर मर्ज हो जाएगी उसी लेयर में। दोस्तों अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपका काम पूरा हो गया है और उसे अभी सेव करना ज़रूरी है तो आप सब लेयर को एक साथ सेलेक्ट करो, कंट्रोल दबा के पहली लेयर और लास्ट के लेयर को आप सेलेक्ट करो, जिससे आपका सभी लेयर हाईलाइट हो जाएगी। और इससे आप कीबोर्ड शॉर्टकट कंट्रोल ई दबाओ यहाँ से आपका पूरा इमेज लॉक हो जाएगा। यहाँ पे आपको कंट्रोल पैनल में एक भी लेयर नज़र नहीं आ रही, इसका मतलब आपका प्रोजेक्ट पूरा लॉक हो गया है और आप इसे सेव करना चाहते हैं। और एक तरीका मैं आपको दोस्तों बताता हूँ, इसे थोड़ा सा अंडू करेंगे। यहाँ से आप पहली लेयर को सिलेक्ट करो और लास्ट वाले लेयर को सिलेक्ट करो और माउस के राइट क्लिक दबा के यहाँ पे एक मर्ज लेयर है जो हमने अभी मेनू बार में लेयर में जाके देखा वो ऑप्शन, और यहाँ पे लिखा है फ्लैटन इमेज। फ्लैटन इमेज लेने के बाद यहाँ पे दिखाएगा डिस्कार्ड हिडन लेयर, ओके करेंगे तो आपका इमेज लॉक हो जाएगा। मतलब आप फ्लैटन इमेज ऑप्शन चूज करके भी आप लेयर लॉक कर सकते हैं, मर्ज लेयर करके भी आप लॉक कर सकते हैं, और मैन्युअली एक दो लेयर को मर्ज करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। अभी हम इन सब Layers को बंद करते हैं, क्लोज करते हैं विदाउट सेव किए।
तो दोस्तों आज का लेसन हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। आने वाले लेसन में हम सिलेक्शन टूल के बारे में पूरी जानकारी लेंगे। तो दोस्तों कैसा लगा आज का हमारा ये वीडियो? अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन का बटन भी दबाओ, जिससे हमारे आने वाली वीडियो के बारे में आपको सबसे पहले पता चले। धन्यवाद।